पढ़ाई वगैरह कितने घंटे करती थी दिन में?
करती थी, लेकिन मैं गिनती नहीं थी कि मैं कितने घंटे पढ़ रही हूँ ये
अच्छा तो कोई अच्छा पिताजी क्या करते हैं वैष्णवी आपके?
अ, मेरे पापा बिज़नेसमैन हैं, कप छोटा-सा कपड़ा का दुकान है।
अच्छा तो उसी से चला करके उन्होंने आपको पढ़ाया। देखिए किसी महान व्यक्ति ने कहा है कि शिक्षा वो शेरनी का दूध है जो पिएगा वो दहाड़ेगा। और एक मूवी का एक डायलॉग था कि हमारी छोड़ हमारी छोड़ियां छोड़ों से कम है कि। आज वही प्रूफ करने आए हैं, समस्तीपुर जिले के दलसिंह सराय में है और यहाँ से एक ऐसी बेटी निकली है जिनका नाम वैष्णवी है और कॉमर्स में इन्होंने जिले में टॉप किया है। बाकी वैष्णवी हमारे साथ हैं और इनसे इनके संघर्ष की कहानी जानेंगे, किस तरीके से सफलता हाथ आई ये जानेंगे। सबसे पहले स्वागत है हमारे चैनल में, बहुत बहुत मुबारक हो, आपने टॉप किया है पूरे जिले में, कैसा महसूस कर रही हैं?
बहुत अच्छा फ़ील हो रहा है।
अच्छा लग रहा है?
जी।
कभी सोचा था आपने कि भाई पूरे जिले में नाम करेंगे, जिले में हम टॉप कर लेंगे?
जी, ज़िले में तो नहीं मुझे स्टेट टॉप पे मेरा सपना था, मेरा गोल था, बल्कि मेरा ही नहीं मेरे सर का, मेरे पूरी फैमिली का था।
अच्छा।
लेकिन मेरी थोड़ी मेहनत अ, मैं थोड़ी मेहनत से चूक गई जिसके कारण मैं 5-6 नंबर से पीछे छूट गई।
अच्छा, तो ये बहानेबाजी नहीं कर रही हैं कि भाई नंबर कम हमको दिया गया इस वजह से चूक गए, अपनी गलती मान रही हैं।
जी, मैं अपनी गलती मान रही हूँ। मैं अ, मेहनत में कहीं चूक गई होंगी इसलिए मेरा 5-6 नंबर से मैं स्टेट टॉप में छूट गई।
देखिए ये जो हौसला होता है कि भाई खुद के ऊपर ब्लेम लेकर के और सब कुछ मान लेना कि भाई हमारे वजह से ही स्टेट टॉप करना हम चूक गए हैं, वरना बच्चे तो बहानेबाजी करते हैं कि भाई फलाने आदमी ने हमें कम पढ़ा दिया इस वजह से हम यहाँ पे टॉप नहीं कर पाए, चिलाने आदमी ने हमें कम पढ़ा दिया इस वजह से हमारा अंक कम आ गया। लेकिन ये वो सब नहीं कह रही हैं। वैष्णवी, आगे का जो जीवन है उसमें क्या करना चाहिएगा?
अ, मैं सीए बनना चाहती हूँ।
सीए बनना चाहती हैं।
जी।
तो किस तरीके से, जैसे पढ़ाई वगैरह तो आपकी चल रही थी, एक आम बच्चा भी पढ़ाई करता है, एक टॉपर भी पढ़ाई करता है, तो आम बच्चे से आप क्या अलग करती थी जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जिले में एक अच्छा स्थान आपने प्राप्त किया है?
जी, मैं तो ये नहीं जानती हूँ कि मैं क्या अलग करती हूँ, लेकिन मैं ये सबसे पहले ये करना चाहती हूँ कि मुझे सबसे पहले टीचर का सबसे ज़्यादा सपोर्ट मिला, पूरे फैमिली का सपोर्ट मिला, करियर वर्ल्ड कोचिंग का बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला।
अच्छा।
इसी कारण मैं यहाँ तक पहुँच पाई हूँ।
अच्छा, घर परिवार वालों का क्या रिएक्शन था जब उन्हें पता चला था कि भाई बेटी ने पूरे जिले में कॉमर्स में टॉप किया है, तो आ, क्या रिएक्शन था?
वो लोग तो बहुत खुश हुए थे।
बहुत खुश हुए थे।
जी।
अच्छा, जब रिजल्ट आता है और उसके बाद से आप टॉप कर जाती हैं तो क्या लगा भाई, झटका लगा था कि स्टेट टॉप नहीं कर पाए, या फिर खुशी हुई थी कि भाई जिले में भी टॉप कर गए हैं?
वैसे तो थोड़ा दुख हुई कि मैं स्टेट टॉप से छूट गई हूँ।
अच्छा।
जी।
गुरुजी का क्या रिएक्शन था आपके कि भाई आ, कैसा रिजल्ट है, क्या बोला उन्होंने?
वो भी ठीक ही थे, उनका भी लेकिन सपना था, तो सबका होता है ना सपना थोड़ा चूक जाना, फिर भी उन्होंने पूरा सपोर्ट किया।
पूरा सपोर्ट उनका रहा है।
जी।
अच्छा, पढ़ाई वगैरह कितने घंटे करती थी दिन में?
अ, ये तो मैं नहीं कह सकती हूँ कि मैं कितने घंटा पढ़ाई करती थी, लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं सबसे ज़्यादा टाइम तो कोचिंग में ही ले लिया जाता था, टेस्ट पढ़ाई फिर उसके बाद जब मैं घर जाती थी तो एक घंटा रेस्ट करती थी, फिर उसके बाद फिर शुरू करती थी। लेकिन मैं गिनती नहीं थी कि मैं कितने घंटे पढ़ रही हूँ ये सब।
अच्छा, तो कोई गिनती नहीं था इस बात का कि भाई दो घंटे हम पढ़ेंगे फिर टीवी देखेंगे, दो घंटे पढ़ेंगे फिर फोन चलाएंगे, ये कुछ नहीं था?
ऐसे नहीं, ऐसे फिक्स नहीं था।
अच्छा, तो जब फैमिली में ये बात पता चली कि भाई आपने जिला टॉप किया है, तो उन लोगों का ये अ, क्या स्वभाव था कि भाई आगे पढ़ाना है या फिर बाकी बच्चों की तरह, बाकी लड़कियों के तरह शादी ब्याह करा के उनको ब्याह देना है?
अगर मैं टॉप भी नहीं करती फिर भी मुझे पढ़ने के लिए दिया जाता।
आपके घर वाले मतलब पूरे सपोर्टिव हैं।
जी।
उन लोगों को क्या संदेश देना चाहिएगा जो अपने बच्चियों को घर में कैद करके रखना चाहते हैं, उनको आगे पढ़ाना नहीं चाहते, बस फॉर्मेलिटी के लिए उन्हें ग्रेजुएशन करवाते हैं या ट्वेल्थ करवाते हैं?
उम, जी, मैं उन लोगों को ये कहना चाहती हूँ कि आप एक बार छूट दे के उन अ, गर्ल्स को देखिए, फिर उसके बाद देखिएगा उन लोग का रिएक्शन क्या होता है।
अच्छा।
वो भी बहुत ऊपर तक जाएगी।
बिल्कुल सही बात है और कहीं न कहीं बिहार एक ऐसा प्रदेश रहा है, एक ऐसा राज्य रहा है, जहाँ के खून में ही मेहनत है और यहाँ के बेटे ही नहीं, यहाँ की बेटियाँ भी काफ़ी मेहनत करती हैं और आज उसका परिणाम आप सामने देख रहे हैं कि ज़्यादातर जो रिज़ल्ट आ रहा है, उसमें बेटियाँ टॉप कर रही हैं, बेटे पिछड़ते नज़र आ रहे हैं। लेकिन समस्तीपुर ज़िले की ये रहने वाली हैं और समस्तीपुर ज़िले के लिए ये बहुत गौरव की बात है कि अपने ज़िले में ऐसे प्रतिभाशाली व्यक्ति हैं, ऐसी प्रतिभाशाली बेटियाँ हैं। बाकी आगे आपका जो सपना है सीए बनने का, तो उसके लिए क्या कुछ मेहनत आप करने वाली हैं?
उम, जी, मैं इसके लिए अ, तो ये स सर से मैं आइडिया लूँगी, अपने फैमिली से आइडिया लूँगी क्योंकि उन लोग को इन सब के बारे में अच्छी तरह से जानकारी रहता है। वैसे तो मैं अभी तक इ इसके बारे में नहीं जानती हूँ कि कैसे तैयार करना है, लेकिन जो वो आइडिया देंगे, वो बेटर ही होगा।
अच्छा, पिताजी क्या करते हैं वैष्णवी आपके?
अ, मेरे पापा बिज़नेसमैन हैं, कप छोटा-सा कपड़ा का दुकान है।
अच्छा, तो उसी से चला करके उन्होंने आपको पढ़ाया। भाई-बहन में कितने भाई-बहन हैं आप?
अ, 3 बहन, 1 भाई।
मतलब 3 बहनों पे 1 भाई है और तीनों बहनों को पिताजी पढ़ा रहे हैं, एक भाई को भी पढ़ा रहे हैं।
जी।
देखिए सही बात है, शिक्षित होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और शिक्षित होने की वजह से ही कहीं न कहीं इनके पिताजी ने इन्हें आगे बढ़ाया, इन्हें पढ़ाने का हौसला रखा और इनके शिक्षक, गुरुजन और घर परिवार के तमाम लोगों ने इनका समर्थन किया और रिजल्ट आज आपके सामने है। बाकी क्या सोचते हैं इनकी कहानी के बारे में, कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें। इनके बारे में, इनके संघर्ष की कहानी के बारे में क्या सोचते हैं, वो भी ज़रूर बताइए।